हेलो दोस्तों, geeks for geeks, यार इस वेबसाइट का नाम आपने ज़रूर से सुना होगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो गारंटी की बात है कि आपको कोडिंग में इंटरेस्ट है, कंप्यूटर साइंस में इंटरेस्ट है। सो, अगर हम बात करें यार इस वेबसाइट की, यहाँ पर बहुत ही अच्छा कंटेंट मिलता है और वो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है वाइड ऑफ वैरायटी में। आपको starting from computer science subject जैसे कि operating system, DBMS, computer networks, काफ़ी सारे ऐसे कंप्यूटर के सब्जेक्ट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ पर फ्री में पढ़ने के लिए। साथ ही में अगर हम स्टार्ट करें बात करनी कंप्यूटर लैंग्वेजेस की, तो वो भी कंटेंट आपको यहाँ फ्री में मिल जाता है, starting from C, C plus plus, Java और पाइथन। और साथ ही में अगर हम बात करें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आ जाती है स्टूडेंट्स के लिए, अगर वो चाहें प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज में अपना फ्यूचर देखना, अगर आप चाहते हो कि आपका प्लेसमेंट किसी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में हो जाए लाइक फेसबुक, अमेजन, गूगल, ठीक है, अगर हम इन सब की बात करें तो उसके लिए हमें क्या पढ़ना पड़ता है? उसके लिए हमें पढ़ना पड़ता है डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम, जो किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यार बेस होता है, जहां से आपका कंसेप्ट बिल्डिंग स्टार्ट होती है कि कैसे हमारी एल्गोरिथम्स काम करती हैं, सर्चिंग कैसे चलता है, सॉर्टिंग कैसे चलता है, डायनामिक प्रोग्रामिंग क्या होता है, बैक ट्रैकिंग क्या होता है, ये सारे कंसेप्ट्स जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज के इंटरव्यू के टाइम। सो, अगर हम इसकी बात करें geeks for geeks पर, इससे रिलेटेड कंटेंट बहुत ही अच्छा अवेलेबल है, जो कि यहाँ के सीईओ और फाउंडर जो कि हैं संदीप जैन सर, उनकी तरफ से ये कंटेंट प्रोवाइड करा गया है। और इनका एक बहुत ही फेमस कोर्स है जिसको हम बोलते हैं DSA self paced course. अब अगर हम कंटिन्यू करें इस वीडियो में, बिना टाइम वेस्ट करें और देखें कि geeks for geeks पर ये जो कोर्स है, ये हम अगर देखेंगे तो ये कोर्स पच्चीस सौ रुपये में अवेलेबल है। बट आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इस कोर्स को फ्री में ले सकते हैं विदाउट एनी कॉस्ट। साथ ही में आपको जो पूरा कंटेंट जैसा कि DSA self paced course में मिलता है, वीडियो लेक्चर मिलते हैं संदीप जैन सर के सामने है, वही वाले वीडियो लेक्चर आपको इस फ्री कोर्स में अवेलेबल हो जाएंगे। So without wasting any time इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम है Shubham और आज इस वीडियो को पूरा डीप में डिस्कस करेंगे कि DSA कैसे करना है हमें यहाँ पर फ्री में। सो, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ ये geeks for geeks की वेबसाइट, ये उनका प्रैक्टिस पोर्टल है जहां पर जो आपका डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम का कोर्स है ये पेड वर्जन में अवेलेबल है, जो कि आपको कॉस्ट दिखा रहा है दो हज़ार चार सौ निन्यानवे, which is almost equal to पच्चीस सौ रुपये। ठीक है, अब हम बात करते हैं जो फ्री कोर्स अवेलेबल है। तो ये जो फ्री कोर्स है ये DSA self paced free partial course है।
पार्शियल से मतलब कि सारा कंटेंट जो यहाँ पर होता है वो आपको ए टू जेड फ्री में नहीं मिलने वाला, लेकिन अगर मैं बात करूँ तो 100 में से 70% कोर्स आपको वीडियो लेक्चर के साथ इन्हीं की ऑफिशियल वेबसाइट पर फ्री में मिल जाएगा। और ये कैसे मिलेगा, बस कंटिन्यू रहो और देखते रहो, मैं आपको बता देता हूँ। और यहाँ पर मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि कौन-कौन से Topics पर कितने वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल हैं, कौन सा फ्री में अवेलेबल है, कौन सा पेड है, ठीक है। तो आगे कंटिन्यू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले ये जो लिंक है ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो इस तरह का कुछ यूजर इंटरफेस आपके सामने विजिबल रहेगा। अब आपको जो दिख रहा है यहाँ पर कोर्स के फीचर बताए गए हैं, ठीक है, कि premium lectures video by Sandeep Jain, जो कि सीईओ एंड फाउंडर हैं geeks for geeks के। यहाँ पर पूरा आपको ट्रैक मिलने वाला है जहाँ पर आपको थ्योरी के कंटेंट भी मिलेगा, वीडियो लेक्चर भी मिलेंगे और प्रैक्टिस प्रॉब्लम और साथ में क्विज सेक्शन भी यहाँ पर आपको फ्री में इस कोर्स में मिल जाएगा। ये पूरा कोर्स का ओवरव्यू दिया गया है, आप यहाँ गो थ्रू कर सकते हो। और कुछ एफ ए क्यूज हैं, अगर आपको पढ़ना है तो इस वेबसाइट पर जब आप नेविगेट करोगे तो आप इनको गो थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा है आपको क्या करना है। ये सेशन अभी एक्टिव है और आपको यहाँ तो लॉग इन करना है अगर आपका अकाउंट पहले से यहाँ पर है, अदरवाइज आपको ये जो ग्रीन बटन है इस पर क्लिक करके साइन अप करना है, मतलब रजिस्टर करना है, अपना आप एक, एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि मैंने लॉगिन कर लिया है, मैंने इस कोर्स में एनरोल भी कर लिया है। अब मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सा कंटेंट यहाँ पर कवर होने वाला है और क्या-क्या Topics आपको फ्री में मिल जाएंगे, जिनमें थ्योरी भी है, लेक्चर्स भी हैं, प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स भी हैं और क्विज भी हैं, और कौन-कौन से Topics आपको पेड मिलेंगे। देखो, मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ कि इतना कंटेंट ये फ्री में है कि आप किसी भी इंटरव्यू के लिए काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हो। देन अगर आपको ये कंटेंट और अच्छा लगे तो यार 2500 is not a big amount, आप उसको इन्वेस्ट भी कर सकते हो। अगर आपको लगे, देखो आपके लिए ना ये एक टेस्ट सीरीज भी हो जाएगी कि आपको पता लगेगा यार कितना अच्छा कंटेंट है। आप एक बार फ्री में इनके कंटेंट को गो थ्रू कर लो, आपको लगे कि जो बाकी टॉपिक मिसिंग रह गए हैं, जो पेड वाले हैं, उनके लिए भी मैं पे कर सकता हूँ, बिकॉज कंटेंट बहुत ही प्यारा है और मेरी अच्छे से तैयारी हो जाएगी। तो कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं सारे कौन-कौन सा कंटेंट यहाँ पर फ्री में अवेलेबल है। देखो, सबसे पहले यहाँ पर जो सबसे पहला टॉपिक है ये है इंट्रोडक्शन का, जो कि फ्री में अवेलेबल है। मैथमेटिक्स पेड में है, बिट मैजिक पेड में है, रिकर्शन आप पूरा फ्री में पढ़ सकते हो, मैं आपको रिकर्शन अभी ओपन करके भी दिखा दूंगा। एरेज फ्री में अवेलेबल है, सर्चिंग पेड है, सॉर्टिंग पेड है, मैट्रिक्स फ्री में है, हैशिंग पेड है, देन स्ट्रिंग भी आपका पेड है, लिंक लिस्ट पेड है, स्टैक पेड है, क्यू पेड है, ट्री भी पेड में है, लेकिन बाइनरी सर्च ट्रीज ये आपका फ्री में अवेलेबल है। हीप पेड कोर्स है, ग्राफ भी पेड में है, ग्रीडी एल्गोरिथम्स आप पढ़ सकते हो फ्री में, बैक ट्रैकिंग आप फ्री में पढ़ सकते हो, डायनामिक प्रोग्रामिंग डीपी पेड है, ट्राई पेड है, सेगमेंट्री पेड है एंड डिसजॉइंट सेट्स आप इसको पढ़ सकते हो। अगर हम बात करें यहाँ कंटेंट किस तरह से आपको फ्री में मिल जाएगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में क्लासरूम टैब मिलेगा और थ्योरी। इस थ्योरी पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको थ्योरेटिकल नोट्स देखने के लिए मिल जाएंगे जो आप यहाँ पर देख सकते हो। अगर हम क्लासरूम वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज ये सारी वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगी, like introduction to recursion, problems on recursion part one, writing base cases in recursion, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जितना कंटेंट फ्री में अवेलेबल है पहले उतना गो थ्रू कर लो। अगर आपको लगता है कि आपको यहाँ से समझ आ रहा है, ठीक है, आपको लगता है अगर ये चीज़ अच्छी है, देन 2500 आप इन्वेस्ट भी कर सकते हो। काफ़ी कुछ टॉपिक्स आपको फ्री में मिल जाएंगे, लाइक एरेज मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ग्रीडी एल्गोरिथम्स मिल जाएंगी, बैक ट्रैकिंग मिल जाएगी, ठीक है। तो ये भी काफ़ी अच्छा कंटेंट है, रिकर्शन है, एरेज है, कम से कम इतना तो आप फ्री में पढ़ ही सकते हो, मैट्रिक्स के बारे में फ्री में पढ़ सकते हो। उसके बाद अगर आपको लगे ये कंटेंट अच्छा है तो आप 2500 भी इन्वेस्ट कर सकते हो। सो, इतना ही था आज की वीडियो में। आई होप ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करो, जिससे ऐसी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन अपडेट सबसे पहले आपके पास में आ सके। लाइक करो इस वीडियो को, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching this video. Have a nice day, keep rocking, bye.